नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का kuchamandefenceacademy द्वारा संचालित online classes special Navy and Airforce के लिए। आज का हमारा प्रकरण है लघुगणक। इसका हम आज विस्तृत अध्ययन करते हैं। लघुगणक यह अपने नाम से ही स्पष्ट करता है कि यह गणित की वह संक्रिया होती है जो बड़ी से बड़ी जटिल गणनाओं को लघु अर्थात छोटा यानी आसान बना देता है। लघुगणक का शाब्दिक अर्थ तो यही निकलता है, परंतु इसका गणितीय रूप किस प्रकार होता है, इसकी उत्पत्ति किस प्रकार हुई है, उसको जानेंगे हम। इसका उत, इसका उत्पत्ति हमने छोटी-छोटी कक्षाओं में अध्ययन किया है, घातांक नियम, उसी प्रश्नावली के द्वारा देखिएगा जरा। जैसे दो की घात तीन लेने पर मान क्या प्राप्त होगा, उन सेवंथ एट्थ क्लासों में तो यही होता था। तो हम क्या करते थे, यहां आधार दो को तीन बार स्वयं से गुणा कर लेते थे, दो दूनी चार दूनी आठ, और हमारा मान बन जाता था यहां आठ। अब इसी पद को यहां इसको तो कहा जाता है आधार यानी बेस, और यह कहलाती है घात यानी एक्सपोनेंट, और यह हमारा हो जाता है मान यानी वैल्यू। ये तो है घातांकीय रूप। अब इसी घातांकीय रूप को हम लघुगणकीय रूप में परिवर्तित करते हैं। तो इसी को लघुगणकीय रूप में लिखने पर यानी logarithmic फॉर्म में इसको लिखने पर, लघुगणकीय रूप में लिखने पर कैसे लिखा जाता है, यानी लघुगणक की उत्पत्ति यहीं से होती है। देखिएगा, लघुगणक रूप में लिखने के लिए सबसे पहले हम यूज करेंगे एल ओ जी लॉग। घातांकीय रूप में हमारा आधार है दो, तो लघुगणकीय रूप में लिखते समय भी हमारा आधार रहेगा दो। इसका आधार दो लघुगणक के पैरों में लिखा जाएगा। यहां पर हम लगा देंगे लघुगणक का आधार दो, अर्थात ये दो तो आ जाता है पैरों में डाउन। अब यहां पर जो मान हमें प्राप्त हुआ था वो मान लिखा जाएगा लॉग के बिल्कुल सामने, और जो घात थी वो हमारी चली जाएगी बराबर में। तो इसको अब हम पढ़ेंगे log two base eight is equals to three. तो यही है लघुगणक की उत्पत्ति, यानी घातांकीय रूप से ही लघुगणकीय रूप का निर्माण किया गया है। अब इसी को गणितीय रूप में अगर लिखा जाए तो हम इस प्रकार लिख सकते हैं, गणितीय रूप में लिखने पर ए की पावर x बराबर b, यदि हम ये मान लेते हैं, यदि a की पावर x बराबर b प्राप्त होता है तो इसी का लघुगणकीय रूप में लिखने पर, इसी को हम किस रूप में लिखें, लघुगणकीय रूप में। तो सबसे पहले हमें लिखना पड़ेगा वही लॉग, एल ओ जी लॉग, और यहां आधार हमारे पास ए है तो लॉग का आधार भी रहेगा ए, और वो इसके पैरों में लिख दिया जाएगा। जो बराबर में मान है बी, वो यहां लॉग के सामने आ जाएगा, और जो घात होगी वो हमारी बराबर में चली जाएगी। यही है लघुगणक का गणितीय रूप, अर्थात आधार ए तो आ जाएगा पैरों में डाउन, घात चली जाएगी बराबर में, और ये वाला मान आ जाएगा लॉग के सामने। तो ये होता है लघुगणक का गणितीय रूप। जैसे एग्जाम्पल फिर ले लेते हैं हम, जैसे हम यहां लिखें दो की पावर माइनस तीन, अर्थात एक बटा दो की पावर तीन, घात को धनात्मक बनाने के लिए इसको एक बटे में लिख देंगे, तो दो की पावर माइनस तीन बराबर हमें प्राप्त हुआ एक बटा आठ। एक बटा आठ अगर हम एक में आठ का भाग देते हैं तो ये भाग प्राप्त होगा हमें भागफल जीरो दशमलव एक दो पांच। इसी को लघुगणकीय रूप में लिखें तो वही लॉग, आधार रहेगा दो, सामने ये वैल्यू आ जाएगी जीरो दशमलव एक दो पांच, बराबर में घात चली जाएगी माइनस तीन। यही है लघुगणकीय रूप। तो हमें यह पता लगा कि घातांक रूप से ही लघुगणकीय रूप की उत्पत्ति होती है। अब देखते हैं जरा आगे, हमें तो बस मुख्यतः यही ध्यान में रखना है कि इसका ये गणितीय रूप जो हमारे पास में है कि ए की पावर x बराबर यदि b होता है तो इसी को जब लघुगणकीय रूप में लिखा जाता है तो लघुगणक में लिखते समय पहले हम लॉग लिखेंगे, इसका आधार a है तो इसका भी आधार a रहेगा, और यहां पर जो वैल्यू है b वो b यहां आ जाएगा और बराबर में ये घात चली जाएगी। अब हम सामान्यतः बात करें कि लघुगणक कितने प्रकार का होता है, तो यह दो प्रकार का है। लघुगणक के दो प्रकार होते हैं। पहला तो है साधारण लघुगणक जिसे सिंपल LOGARITHM कहते हैं, और दूसरा है हमारा प्राकृत लघुगणक यानी नेचुरल लॉग, उसको नेपेरियन लॉग भी कहते हैं। तो जरा देखेंगे हम यहां लघुगणक के प्रकार। सबसे पहला है हमारे पास साधारण लघुगणक यानी सिंपल LOGARITHM। सिंपल LOGARITHM ऐसा लॉग जिसका आधार 10 हो वह कहलाता है साधारण लघुगणक। तो बिल्कुल ही सिंपल सी बात है, जिस लॉग का आधार कितना होगा 10, वह कहलाएगा हमारे लिए साधारण लघुगणक। तो इसको हम सीधा ऐसे लिख सकते हैं कि जब लॉग का आधार यानी बेस जो हम इसके पैरों में लगाते हैं 10 हो, कितना हो 10 मतलब 10 हो, तो वह साधारण लघुगणक कहलाता है।
तो वह साधारण लघुगणक कहलाता है। सामान्यतः जो लघुगणक सारणियां प्रचलित हैं, जो प्रैक्टिकल कॉपीज के पीछे हैं, बुक्स में हैं, उन सभी का आधार 10 ही है, जिसमें आपको जैसे मान भी याद होगा कुछ, लॉग 2 की वैल्यू है 0.3010, लॉग 3 की वैल्यू है 0.4771। तो इन लॉग का आधार 10 ही है। तो यह दोनों कैसे लघुगणक है? साधारण लघुगणक। तो ये सारणियां जो हमारी बुक के पीछे हैं, कॉपीज के पीछे बनी हुई हैं, वो सारी की सारी ही साधारण लघुगणक सारणियां कहलाती हैं। अब हम बात करते हैं प्राकृत लघुगणक, या इसी को हम कहेंगे नेपेरियन लघुगणक। यानी दूसरा लघुगणक है हमारा प्राकृत लघुगणक या नेपेरियन लघुगणक, जिसको नेचुरल लॉग भी पढ़ते हैं। तो जिस लॉग का आधार 10 हो, इसको हम इस प्रकार लिख सकते हैं, जिस लॉग का आधार 10 हो वह तो रहेगा हमारे लिए साधारण लघुगणक, और जिस लॉग का आधार क्या कर देते हैं हम, स्मॉल ई, जिस लॉग का आधार स्मॉल ई हो, स्मॉल ई एक अपरिमेय संख्या है, इसकी खोज सर जॉन नेपियर ने की थी, इसलिए इस लॉग को नेपेरियन लॉग भी पढ़ा जाता है। जिस लॉग का आधार ई होता है वह प्राकृत लघुगणक या नेपेरियन लघुगणक कहलाता है। अर्थात इसको हम इस प्रकार लिखेंगे लॉग ई बेस, बाकी यहां पर कुछ भी लिखा जैसे x भी लिखा, लॉग ई बेस x, तो यही हमारे लिए कहलाएगा। लॉग ई बेस को कहेंगे नेपेरियन लॉग या नेचुरल लॉग, यानी प्राकृत लघुगणक। किसका है ये? x का। तो इसको सामान्यतः इस प्रकार से भी लिखते हैं, लॉग के लिए सीधा डंडा यानी L, और नेचुरल के लिए या नेपेरियन के लिए शब्द लगाते हैं हम N, L N, और किसका है ये नेचुरल लॉग? X का, तो यहां पर लिख दिया जाएगा ब्रैकेट में x। इस प्रकार से भी इसको लिखकर प्रदर्शित करते हैं, L N X, L means, L means log, N means natural और x means जो भी संख्या यहां पर दी है 2, 3, 5, 10, तो ये हमारे लिए कहलाता है नेचुरल लॉग। फिर से देख लेते हैं, साधारण लघुगणक वह होता है जिसका आधार 10 हो, और नेचुरल लघुगणक या प्राकृत लघुगणक या नेपेरियन लघुगणक वह लघुगणक है जिसका आधार स्मॉल ई होता है। स्मॉल ई एक अपरिमेय संख्या है जिसकी खोज सर जॉन नेपियर ने की थी।
सर जॉन नेपियर ने इसकी खोज की और इसका मान क्या प्राप्त किया? इसका मान अपरिमेय संख्या तो इसका पूर्णतः मान तो ज्ञात किया ही नहीं जा सकता, लगभग बराबर, बराबर का चिन्ह नहीं है ये, लगभग बराबर का चिन्ह है, तो इसका मान दो दशमलव सात दो के आसपास प्राप्त होता है, दो दशमलव सात दो। तो ये आपने दोनों लॉग के प्रकार भी देखे। अब हम आगे चलते हैं। जैसा अपन ने प्रारंभ में देखा कि इसकी, इसकी उत्पत्ति हुई है घातांक रूप से, तो घातांक रूप से उत्पत्ति हुई तो हमें घातांक नियम भी पढ़ लेने चाहिए। घातांक नियम के कुछ सूत्र हैं, घातांक के सूत्र, उनके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। पहला सूत्र है जो सामान्यतः ए की पावर m into ए की पावर n, अर्थात आधार समान है, गुणा हो रहा है तो ये घातें जुड़ जाती हैं, यानी आधार वही रहेगा ए और दोनों घातों का हम यहां पर कर देंगे योग। अब ये जुड़ क्यों जाती है, थोड़ा सा इसको एक एग्जांपल से हम देख सकते हैं। जैसे दो की घात तीन गुणा दो की घात दो बराबर सूत्र कह रहा है दो की घात, इन दोनों का करना पड़ेगा हमें योग, तीन और दो हो जाएगा पांच। तो क्यों हुआ, आप इसकी एल एच से ही, एल एच एस से ही देख लीजिए। दो की घात तीन का मतलब दो को हम कितनी बार मल्टीप्लाई करें, तीन बार, तो ये तो बन गया दो की घात तीन। इसी में गुणा करना, अब दो की घात दो मतलब दो को दो बार और गुणा कर लिया जाए तो ये बन गया दो की घात पांच। तो एक दो तीन चार पांच, पांच प्राप्त होगा इन दोनों के योग से, अर्थात अगर आधार समान है तो ये घातें जुड़ जाती हैं। इसी प्रकार हम सेकंड फॉर्मूले पर आते हैं, ए की पावर m upon ए की पावर n। आधार समान है, घातें समान हो या भिन्न भिन्न हो और भागफल दिया जाए तो इसके अंदर आधार वही रहेगा ए, परंतु ये घातें आपस में इस बार घट जाएंगी, तो ए की power m minus n। Third, यहां पर एक स्पेशल कंडीशन लेते हैं, यदि m बराबर n हो जाए, m बराबर क्या हो जाता है n, तो a की पावर m upon a की पावर n की जगह हम m ही लिख सकते हैं। तो इस सूत्र के अनुसार यह कहलाएगा a की power m minus m minus zero, a की पावर जीरो मीन्स वन, अर्थात किसी की भी घात शून्य है तो उसका मान कितना होता है एक। अगली बात पर आते हैं, अगर घातांक माइनस में है तो इस घात को धनात्मक बनाने के लिए हम उसको एक बटे में लिख देंगे तो यह घात धनात्मक हो जाएगी। इसके बाद बात करें हम, एक घात यदि ब्रैकेट के अंदर है, एक घात ब्रैकेट के बाहर है, तो इन दोनों घातों का आपस में गुणा हो जाता है, तो ये बन जाएगी ए की पावर एम एन, एम और एन का मल्टीप्लाई कर देना है यहां। और एक हम बात करेंगे कि कोई भी आधार हो उसकी घात इनफाइनाइट ले ली जाए तो ए की पावर इंफिनिटी की वैल्यू क्या होगी, तो इसको हम देखेंगे। पहले इसको एक एग्जांपल से समझेंगे। इंफिनिटी, जैसे दो की पावर इनफाइनाइट, तीन की पावर इनफाइनाइट, मतलब आधार यहां पर क्या है, एक से बड़ा है। इसके बारे में देखें, हम खुद ही बोलते चलें, दो को अनंत बार गुणा करना मतलब अंत रहित चलते चले जाना है। दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस दूनी दो सौ छप्पन दूनी पाँच सौ बारह, तो ये मान निरंतर बढ़ता चला जा रहा है, तो यह किसकी ओर अग्रसर हो जाएगा, अनंत की ओर। तो आधार यदि एक से बड़ा है और उसकी घात कितनी ले लेते हैं हम, इनफाइनाइट, तो उसकी वैल्यू बनती है इन्फिनिटी। चाहे वो तीन की पावर अनंत है तो भी इसका उत्तर अनंत हो जाएगा। आधार एक से बड़ा होने पर किसी भी आधार की घात यदि अनंत ले ली जाए, जहां आधार ए हमारा ग्रेटर देन हो किससे, वन से, तो इसकी वैल्यू हो जाती है इनफाइनाइट। अगर आधार ए हमारा एक से छोटा है, जैसे आधा ही ले लें, एक बटा दो, इसकी पावर इनफाइनाइट करें तो एक की पावर भी इनफाइनाइट अपॉन टू की पावर भी इनफाइनाइट, मतलब इसको एक इंटू एक इंटू एक अंत रहित चलने दिया जाए और नीचे यहां पर दो इंटू दो इंटू दो अंत रहित गुणनफल चलने दिया जाए, तो ऊपर वन वन जा वन वन जा वन यानी वन, और नीचे दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, ये बढ़ती चली जाएगी, अनंत बार गुणा करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी अनंत, और अनंत जब बटे में हो तो उसका आंसर हो जाएगा जीरो। तो अर्थात इसका उत्तर बन जाएगा जीरो, जहां आधार ए इज लेस देन होना चाहिए वन। तो ये थे हमारे घातांक के सूत्र। अगर आधार समान है, गुणा हो रहा है तो दोनों घातें जुड़ जाएंगी। आधार समान है और भाग दिया जा रहा है तो दोनों घातें घट जाएंगी। इसी फार्मूले का प्रयोग करते हुए यदि m और n दोनों के मान समान कर दिए जाएं तो यहां पर ये दोनों सीधे को सीधे ही आपस में ही कैंसिल हो जाएगा, तो इसका आंसर सीधा क्या बनेगा, वन। और ये घात कितनी बचेगी, m माइनस एम बराबर जीरो। तो किसी की भी घात शून्य होने का मतलब है कि उसकी वैल्यू कितनी हो जाती है हमारे पास, वन। अगर घात ऋणात्मक है तो उसको धनात्मक बनाने के लिए हमको एक बटे में ले जाना है। एक घात ब्रैकेट के अंदर है, एक घात ब्रैकेट के बाहर है, तो घातों का मल्टीप्लाई, और किसी की भी घात इन्फिनिटी कर दी जाए तो उसकी वैल्यू इन्फिनिटी होगी अगर ये आधार एक से बड़ा है। उसका उत्तर शून्य होगा यदि उसका आधार क्या है, एक से छोटा। तो हमें मेन तो ये याद रखना, बाकी तो आपको सभी आते ही हैं, तो इसका थोड़ा ध्यान में रखेंगे। अगर आधार ए एक से बड़ा है तो उसकी घात अनंत लेने पर उत्तर हो जाएगा अनंत, आधार ए एक से छोटा है तो उसका उत्तर हो जाएगा हमारे पास जीरो। हाँ, फिर आ जाते हैं।
हम्म, कर दो। अब इसका अंतिम सूत्र हमारे पास बचता है ए की पावर माइनस इनफाइनाइट। अगर घात अपने पास माइनस अनंत हो तब भी इसके दो ही मान प्राप्त होंगे। अब देखें जरा, जैसे दो की घात माइनस अनंत है तो तरीका वही, पहले घात को हम धनात्मक बनाएंगे तो एक बटे में इसको लेकर जाना पड़ेगा तो घात धनात्मक हो जाएगी, और आधार एक से बड़ा है और उसकी घात अनंत है तो इसका मान अनंत हो जाएगा। तो एक बटा अनंत इज इक्वल्स टू निकल आएगा जीरो, अर्थात जस्ट उसका विपरीत जो हमने छठा सूत्र पढ़ा था उसका जस्ट अपोजिट, कि अगर आधार इस बार एक से बड़ा है तो वहां तो हो रहा था अनंत और घात माइनस अनंत लेने पर हो जाएगा इसका मान जीरो। तो किसी भी आधार की घात माइनस अनंत लेने पे वैल्यू जीरो आएगी कब? जब वो आधार हमारा एक से बड़ा हो, और जब आधार एक से छोटा हो तो वैल्यू जस्ट अपोजिट इनफाइनाइट बन जाएगी, क्योंकि इसका अपोजिट कर देंगे हम तो अनंत बटा एक मतलब अनंत बन जाएगा। तो घातांक नियम के सूत्र होते हैं यहां पर समाप्त। हमें लास्ट का वो छह नंबर और एक ये सात नंबर, इस पर ज्यादा ध्यान देना है। चलिए अब बात करते हैं ई का मान, जो हमने लिखा ई एक अपरिमेय संख्या होती है जिसकी खोज सर जॉन नेपियर ने की थी, इसलिए जिस लॉग का आधार ई होता है उसे हम नेपेरियन लघुगणक या नेचुरल लॉग पढ़ते हैं। तो ई के मान की गणना करने के लिए सर जॉन नेपियर की चरघातांकी श्रेणी की बात की जाएगी। यहां एक्सपोनेंशियल सीरीज, चरघातांकी श्रेणी, चरघातांकी श्रेणी। चर राशि तो आप जानते ही हैं एक्स वाई जेड, अगर वो घात में आ जाती हैं और उसका आधार कांस्टेंट हो, कांस्टेंट मतलब constant alphabet A B C D E F G H I J K कुछ भी, जैसे ई ये कांस्टेंट माना गया है, उसकी घात में ये चर राशि x रख दी जाए तो ऐसी सीरीज e की पावर x, a की पावर x, 2 की पावर x, 5 की पावर x, इनमें आधार तो सभी में क्या है, कांस्टेंट है, और घात में कैसी राशि बैठी है, चर राशि, तो ये कहलाती है चरघातांकी श्रेणी। चरघातांकी श्रेणी का प्रसार सर जॉन नेपियर की अवधारणा पर आधारित है। उन्होंने e की पावर x का प्रसार इस प्रकार दिया कि यहां चर राशि क्या है, x है, तो ये जो चर राशि x है इसी की हमें घातें लगानी शुरू करनी है, जीरो, एक, दो, तीन, चार और अनंत पदों तक इसको लेकर जाना है। तो हम यहां बात करेंगे x की पावर जीरो, X की पावर वन, x की पावर टू, x की पावर थ्री, x की पावर फोर, जितनी घात है उसी का फैक्टोरियल बटे में लगाना है। फैक्टोरियल जीरो, फैक्टोरियल को इस प्रकार से भी लिखते हैं और फैक्टोरियल को इस प्रकार से भी लिखा जाता है। तो देखिए हम फैक्टोरियल जीरो लिखा, इसकी घात एक है तो बटे में फैक्टोरियल एक, घात दो है तो बटे में फैक्टोरियल दो, घात तीन है तो बटे में फैक्टोरियल तीन, घात चार है तो बटे में फैक्टोरियल चार। मध्य में सभी के plus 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 dash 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 dash, और ये जाएगा अनंत पदों तक। कितने पदों तक इसका प्रसार ले जाना है? अनंत पदों तक। तो यह रही सर जॉन नेपियर की चरघातांकी श्रेणी। इसी सार, इसी श्रेणी का प्रयोग करते हुए उन्होंने ई के मान की गणना की। ई के मान की गणना करने के लिए यहां हम x बराबर अगर एक पुट कर दें, x बराबर एक रखने पर, एक पुट करने पर, तो e की पावर वन, e की पावर वन मतलब e, तो यहां से हमें e का मान प्राप्त हो जाएगा। तो हम यहां पर क्या करेंगे, जहां जहां x है उसकी जगह हम एक पुट कर देते हैं। एक की पावर जीरो बटा फैक्टोरियल जीरो, एक की पावर एक बटा फैक्टोरियल एक, एक की पावर दो बटा फैक्टोरियल दो, एक की पावर तीन बटा फैक्टोरियल तीन, एक की पावर चार बटे फैक्टोरियल चार, एक की पावर पांच बटा फैक्टोरियल पांच। कितने पदों तक ले जाएं इसको हम? अनंत पदों तक। तो अब कि एक की घात तो कितनी भी ले लें, एक की घात जीरो का मान एक, एक की घात एक का मान एक, एक की घात कितनी भी हो उसकी वैल्यू क्या बन जाएगी अपने पास? एक ही बन जाएगी। इसलिए ये घातें हटा देंगे और इस ऊपर अपने पास क्या बचेगा? एक। अब बात आती है फैक्टोरियल जीरो का मान कितना होता है? एक, यानी हम इसको अगली लाइन में लिखें, एक बटे में फैक्टोरियल जीरो की वैल्यू वन, फैक्टोरियल वन की वैल्यू वन, फैक्टोरियल टू की वैल्यू टू, फैक्टोरियल थ्री की वैल्यू सिक्स, पर हम इसको सिक्स नहीं लिखते, अभी यूं ही छोड़ देते हैं। देखिए factorial four, factorial five, dash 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 dash, infinite तक। तो यहां से एक चीज स्पष्ट होती है, one upon one one, one upon one one, one by two, zero point five, एक प्लस एक दो, दो में कुछ जुड़ेगा ही, घटेगा नहीं। इसका मतलब है ई का मान सदैव दो से तो क्या रहेगा? बड़ा, यानी ई की जो वैल्यू आएगी वो दो से तो आनी है बड़ी। अगर हमें ई का निकटतम मान प्राप्त करना है तो हम थोड़ा निकाल कर देखते हैं इसको। इसकी वैल्यू हो गई जीरो पॉइंट फाइव, हम तीन स्थानों तक निकाल लेते हैं, zero point five zero zero, one upon factorial three, one by two, वन बाई टू की वैल्यू थी जीरो पॉइंट फाइव, अगर इसमें तीन का भाग और दे दें तो ये अपने पास फैक्टोरियल थ्री की वैल्यू दे देगा, three zero zero, three one जा थ्री, टू रिमाइंडर, थ्री सिक्स जा एटीन, अगेन टू रिमाइंडर, zero point one six six, इसकी वैल्यू बनती है जीरो पॉइंट वन सिक्स सिक्स। अब जीरो पॉइंट वन सिक्स सिक्स में हम डिवाइड कर देते हैं फोर का, तो वो एक बटा फैक्टोरियल चार बन जाता है। फोर से गया जीरो, डिवाइड नहीं हुआ, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर वन जा four, zero point zero four one, zero point zero four one. एक बटा फैक्टोरियल पांच की बात करें तो इसके अंदर हम पांच का डिवाइड कर देते हैं। जीरो पॉइंट जीरो फोर वन में पांच का डिवाइड करें, five zero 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 zero, five eight जा forty, zero point zero zero eight plus में डैश डैश डैश। ये हमने दशमलव के तीन स्थानों तक मान देख रहे हैं निकटतम में। देखिए क्या प्राप्त होता है, eight nine nine six fifteen, carry one, four one five, five six eleven, one, carry one, one one two, two and five seven point two, two point seven one five से थोड़ा अधिक, मतलब इसको लगभग में अगर हम लिखें तो दो दशमलव सात दो लगभग में हमें इसका मान प्राप्त होता है। अर्थात ई का मान दो से तो बड़ा परंतु तीन से छोटा रहता है, जो लगभग में दो दशमलव सात दो के बराबर प्राप्त होता है। तो ई का मान लगभग बराबर, ये हमें याद रखना चाहिए। ई एक अपरिमेय संख्या है, क्योंकि ये डिवाइड खत्म नहीं होगा, ये चलता चला जाएगा, अनंत पदों तक हमें लेकर जाना है। तो ये लगभग में इसका जो मान प्राप्त होगा वो होगा दो दशमलव सात दो। अब हम देखेंगे लघुगणक में ध्यान रखने योग्य मुख्य बातें। लघुगणक में ध्यान रखने योग्य मतलब ध्यातव्य बिंदु, ध्यान रखने योग्य बिंदु क्या है, सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। सबसे पहले हम इसके गणितीय रूप की दोबारा एक बार बात कर लेते हैं। हमने लिखा था यदि a की पावर x बराबर b हो तो इसी को लघुगणकीय रूप में लिखा जाता है लॉग बेस a और वैल्यू हो जाती है b, बराबर में इसकी पावर चली जाएगी x। ये इसका गणितीय रूप है। एग्जाम्पल एक ले लेते हैं, जैसे दो की घात तीन लेने पर वैल्यू आई थी आठ, इसी को अगर हम लॉग रूप में लिखें, ये तो है घातीय रूप या घातांकीय रूप, इसी का लघुगणकीय रूप किस प्रकार से लिखा जाएगा, लॉग बेस रहेगा दो, इधर लिखा जाएगा एट, बराबर में चला जाएगा तीन।
तो देखिए यहां इसको कैसे पढ़ें कि दो की घात तीन लेने पर मान कितना प्राप्त होगा, तो हमारा उत्तर हो जाता था आठ। यहां पर हम इसको पढ़ेंगे दो की घात कितनी लेवें कि हमें आठ प्राप्त हो जाए, तो इसका उत्तर हो जाता हमारे पास तीन। तो इसी आधार पर हम देखेंगे लॉग ए बेस बी ये जो पद है इसको किस प्रकार से पढ़ा जाए कि आधार ए की घात कितनी लें कि बी प्राप्त हो जाए। और इसको और भी सरलता से अगर समझना है तो इसके लिए हम सीधा ये देखेंगे इसके आधार में क्या रकम लिखी हुई है, दो। तो जो आधार लिखा हुआ है दो, उसको स्वयं से ही तब तक गुणा करें जब तक ये राशि प्राप्त नहीं हो जाती। जैसे दो दूनी चार दूनी आठ प्राप्त हो गई राशि। अब इसको काउंट कर लेंगे वन टू थ्री, तो इसका आंसर हो गया थ्री। फिर अगेन एक एग्जांपल अगर सीधा लिखा है जैसे लॉग टू बेस हमने लिख दिया यहाँ थर्टी टू, तो इसकी वैल्यू, तो पढ़ने का तरीका तो वही, दो की घात कितनी लें कि बत्तीस प्राप्त हो जाए। तो अगर नहीं पता लगता तो हम इसी आधार दो को तब तक गुणा करते रहेंगे जब तक हमें ये बत्तीस प्राप्त नहीं हो जाता। जैसे दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस। अब इसको काउंट कर लेते हैं, एक दो तीन चार पांच, तो इसका आंसर हो गया हमारा पांच। अर्थात दो की घात पांच लेंगे तब हमें ये बत्तीस प्राप्त होगा। अब इसी पद को फिर हम ऐसे पढ़ेंगे लॉग ए बेस बी का शाब्दिक अर्थ कि आधार ए की घात कितनी लें कि बी प्राप्त हो जाए। तो इसे भी ध्यान में रखना है कि लॉग ए बेस बी को इस प्रकार पढ़ते हैं कि आधार ए की घात, आधार ए की घात कितनी लेवें कि बी प्राप्त हो जाए, कि बी प्राप्त हो जाए। ये इसका शाब्दिक अर्थ है। तो अगर कहीं भी लिखा है जैसे लॉग फाइव मैंने लिख दिया सिक्स टू फाइव, इसकी वैल्यू अब ओरली इसी पांच को पांच से ही मल्टीप्लाई तब तक करना जब तक ये 625 हमें प्राप्त नहीं हो जाता। पांच पंजे पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस पंजे छह सौ पच्चीस, मतलब एक दो तीन चार, चार बार के अंदर हमें ये प्राप्त हो जाएगा। तो ये हमारा आंसर बन गया इसका। यही है लॉग का गणितीय रूप। तो ध्यातव्य बिंदु यानी ध्यान रखने योग्य महत्वपूर्ण बात, इसके अंदर सबसे पहला पॉइंट हमारा है लॉग ए बेस बी, आधार ए है तो ए की जगह कौन सी संख्याएं रखी जा सकती हैं, कौन सी संख्याओं पर लॉग परिभाषित होता है, और बी की जगह कौन सी संख्याएं रखी जा सकती है जिससे लॉग परिभाषित हो, अर्थात ये हमें मान देवे। तो इसको हम पहले संख्या को संपूर्ण संख्याओं को, वास्तविक संख्याओं को हम एक संख्या रेखा पर व्यक्त कर सकते हैं। जैसे हम ग्राफ बनाते हैं, मध्य में लिखा जाता है जीरो, इस तरफ plus one, plus two, plus three ऐसे चलते जाते हैं प्लस इनफाइनाइट तक, और इस तरफ माइनस की संख्या minus one, minus two, minus three ऐसे चलते हुए माइनस इनफाइनाइट तक। तो यहां से लेकर जीरो तक बाएं भाग में सभी है वास्तविक संख्याएं, रियल नंबर, परंतु कैसी है, नेगेटिव। तो इनको आर माइनस से व्यक्त करते हैं, मतलब ऋणात्मक वास्तविक संख्याएं, रियल नेगेटिव नंबर। दाईं ओर अगर हम जीरो से बढ़ते हैं प्लस इनफाइनाइट तक सभी रियल नंबर है, और वो कैसे हैं, धनात्मक है। मतलब जीरो से बड़ी संख्या तो धनात्मक वास्तविक संख्या है, जीरो से छोटी संख्या इस संख्या रेखा पर ऋणात्मक वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं। तो धनात्मक वास्तविक संख्याओं के लिए हम आर पॉजिटिव प्रयुक्त करेंगे। धनात्मक वास्तविक संख्याएं, आर नेगेटिव ऋणात्मक वास्तविक संख्याएं, आर पॉजिटिव धनात्मक वास्तविक संख्याएं और आर नेगेटिव ऋणात्मक वास्तविक संख्याएं। और एक अपने पास संख्या है शून्य, तो धनात्मक वास्तविक संख्याएं, ऋणात्मक वास्तविक संख्याएं और शून्य। वास्तविक संख्या वह होती है जिसका वर्ग करने पर मान सदैव धनात्मक प्राप्त हो। जैसे हम प्लस दो की बात करें, अगर हम इसका वर्ग करें तो दो दूनी चार, माइनस दो का वर्ग करें माइनस दो इंटू माइनस दो, minus minus plus two two जा फोर। तो कोई भी ऐसी संख्या जिसका वर्ग करने के बाद मान धनात्मक प्राप्त होता है वे सभी संख्याएं कहलाती हैं वास्तविक संख्याएं। तो वास्तविक संख्याएं धनात्मक प्लस दो भी है, ऋणात्मक माइनस दो भी है, मतलब धनात्मक वास्तविक संख्याएं भी होती हैं और ऋणात्मक भी होती हैं तथा इनमें शून्य भी सम्मिलित रहता है। तो अब हम इसमें बात करेंगे कि आधार ए और ये जो मान है बी, इस जगह कौन सी संख्याएं प्रयुक्त की जा सकती हैं और इस जगह पर कौन सी संख्याएं प्रयुक्त की जा सकती हैं। तो देखते हैं इसके लिए धनात्मक वास्तविक संख्याओं में जीरो से बड़ी संख्या, ऋणात्मक वास्तविक संख्याओं में जीरो से छोटी संख्या। सबसे पहले आपको मालूम है, जैसे आधार हम ले लेते हैं दो, सबसे सामान्य है, दो वास्तविक संख्या है, दो की घात लगाकर देखते हैं। सबसे पहले हम ले लेते हैं दो की घात जीरो ही ले लेते हैं, फिर कुछ धनात्मक संख्याएं जैसे दो की घात दो, और सबसे बड़ी धनात्मक संख्या दो की पावर इंफिनिटी।
फिर माइनस की संख्या ले लेते हैं, दो की पावर माइनस माइनस दो ही ले लेते हैं चलो, और दो की पावर माइनस इन्फिनिटी। सबसे छोटी धनात्मक वास्तविक संख्या वास्तविक संख्या तो नहीं है, परंतु सबसे छोटी संख्या माइनस इन्फिनिटी कहा जाता है कि माइनस अनंत होगी, और सबसे बड़ी संख्या, क्योंकि अनंत का मतलब जिसका अंत नहीं, जो अपरिभाषित है, जिसको हम परिभाषित नहीं करते, तो वे संख्याएं वास्तविक नहीं होती। आपको तीन चीजें ही ध्यान में रखनी है, प्लस अनंत, माइनस अनंत और आयोटा। ये तीन संख्याएं वास्तविक नहीं है, बाकी सभी संख्याएं वास्तविक होती हैं। और आइटा का अर्थ है, आइटा तब आएगा जब रूट के अंदर आपको माइनस का चिन्ह मिलेगा। वो सभी संख्याएं कैसी हो जाएंगी हमारे पास, काल्पनिक। आइटा काल्पनिक संख्या और अनंत और माइनस अनंत ये भी अपरिभाषित संख्याएं हैं, इनका कोई अर्थ यहां पर नहीं है, मतलब अंतरहित संख्याएं। तो सबसे पहले हम इनका मान देखते हैं। दो की पावर जीरो का मान एक, दो की पावर दो यानी चार, दो की पावर अनंत, वही घातांक नियम का सूत्र, आधार एक से बड़ा है तो इसका उत्तर हो जाएगा अनंत, क्योंकि दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह चलते चले जाएंगे, मान बढ़ता चला जाएगा और इसको अनंत मतलब अंतरहित मान। अब यहां पर आते हैं दो की घात माइनस दो, पहले घात को धनात्मक बनाएंगे तो एक बटा दो की पावर दो यानी दो की पावर माइनस दो बराबर एक बटा चार, एक बटे चार यहां भाग देंगे तो भाग आएगा जीरो दशमलव दो पांच। यहां बात करें फिर हम यहां पर माइनस अनंत घात को पहले प्लस अनंत बनाएं तो हमें एक बटे में लेकर आना पड़ेगा, एक बटा दो की पावर अनंत, तो दो की पावर माइनस अनंत बराबर दो की पावर अनंत का मान है अनंत, तो एक बटा अनंत, एक बटा अनंत की वैल्यू अनंत अगर बटे में आ जाए तो जीरो। अब इन सभी को हम लिखें लॉग रूप में, तो अगर हम इसको लॉग रूप में लिखते हैं तो सबके लिए पहले हम लॉग ही लगा लेते हैं, log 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 and log. आधार सब में देखिए दो ही है, तो सभी का आधार क्या रहेगा, दो, सबका आधार हो जाएगा हमारे पास दो। बराबर में जो मान प्राप्त होता है वो यहां पर लगाया जाता है एक, यहां आया चार, यहां आया इनफाइनाइट, यहां पर आया जीरो दशमलव दो पांच, यहां पर आ गया हमारे पास जीरो। बराबर में चली जाएगी घात, तो मतलब बराबर में माइनस इनफाइनाइट, बराबर में माइनस टू, बराबर में प्लस इनफाइनाइट, बराबर में घात प्लस टू, बराबर में घात जीरो। तो हमने यहां पर घात प्लस की भी लेकर देखी, माइनस की भी लेकर देखी, जीरो भी लेकर देखी, प्लस में सबसे बड़ी प्लस इनफाइनाइट लेकर देखी, माइनस में सबसे छोटी यानी सबसे लास्ट की संख्या पहली संख्या माइनस इन्फिनिटी भी लेकर देखी। हर प्रकार की घात हम जब लेकर देखते हैं तो आप देखिए मान कैसा प्राप्त होता है। यहां से स्टार्ट करते हैं, वन मतलब positive, four positive, plus infinite मतलब पॉजिटिव, 0.25 पर पॉजिटिव, यहां पर भी देखें पॉजिटिव यानी शून्य। अब अगर हम बात करें यहां पर तो घात चाहे धनात्मक हो, घात चाहे ऋणात्मक हो, घात चाहे शून्य हो, चाहे शून्य घात है, चाहे धनात्मक घात है, चाहे ऋणात्मक घात है, कैसी भी घात है, मान सदैव कैसा प्राप्त होता है हमें? धनात्मक। तो इसका मतलब है इस जगह पर जो हमने मान प्राप्त किया है ये वाला मान सदैव पॉजिटिव नंबर होगा, परंतु माइनस अनंत वास्तविक संख्या नहीं है, यहां पर प्लस अनंत भी वास्तविक संख्या नहीं है। तो इसका मतलब है कि माइनस अनंत और प्लस अनंत, जब यहां पर हमारे पास जीरो आया, यहां पर हमारे पास अनंत आया, तो ये अपरिभाषित रहेगा। तो ये क्या रहेगा? अपरिभाषित। मुख्य बात क्या थी? धनात्मक घात लो चाहे ऋणात्मक घात लो, चाहे शून्य घात लो, घात चाहे कैसी भी हो, मान जो प्राप्त होगा वो सदैव कैसा प्राप्त होगा? धनात्मक। अर्थात इस बी की पोजीशन पर यानी इस पोजीशन पर जो मान आएगा वो धनात्मक वास्तविक संख्या ही हो सकती है, ऋणात्मक नहीं हो सकती। और शून्य यहां पर कब प्राप्त हुआ? इस जगह शून्य, जब घात क्या ली? माइनस अनंत, परंतु माइनस अनंत वास्तविक संख्या नहीं है, इसलिए यहां पर शून्य भी नहीं आ सकता क्योंकि उस पर यह अपरिभाषित संख्या बन जाती है। लॉग ए बेस बी में, लॉग ए बेस बी में अभी हमने देखा बी के स्थान पर कौन सी संख्याएं आएंगी? जो धनात्मक हो तथा वास्तविक हो। यहां पर ना तो शून्य प्राप्त होगा ना ही ऋणात्मक संख्या प्राप्त होगी, क्योंकि घात चाहे धनात्मक थी चाहे घात ऋणात्मक थी, मान कैसा प्राप्त हुआ? धनात्मक। तो यहां पर वही मान प्राप्त, मान पुट किया जाता है, तो मान यहां पर सदैव कैसा आया? धनात्मक। तो अर्थात लॉग ए बेस बी में या लॉग ए बेस बी तभी परिभाषित होगा जब आपका बी कैसा हो, जीरो नहीं होना चाहिए, माइनस का नहीं होना चाहिए, अर्थात बी आपका जीरो से ग्रेटर देन हो, मतलब जीरो से बड़ा हो। अर्थात आपका बी बिलोंग करना चाहिए रियल नंबर, परंतु कैसा? पॉजिटिव। बी कैसी संख्या होनी चाहिए? बी बिलोंग करनी चाहिए पॉजिटिव रियल नंबर में से। अर्थात हम यूं भी कह सकते हैं इसी को कि हमारा जो बी का मान है जीरो से बड़ा परंतु जीरो के बराबर नहीं, और अनंत से क्या होना चाहिए? छोटा। जीरो से अनंत के बीच का मान अर्थात धनात्मक वास्तविक संख्या ही होनी चाहिए। अर्थात बी का मान सदैव धनात्मक वास्तविक संख्या ही होनी चाहिए, तभी लॉग परिभाषित होगा। पहला पॉइंट क्लियर हुआ। फिर इसी में बात करते हैं अब लॉग ए बेस बी तभी परिभाषित होगा यदि यहां तो हमें मालूम पड़ गया कि यहां पर मान सदैव कैसा आएगा, धनात्मक। अब बात करते हैं आधार की। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या आधार माइनस का हो सकता है। चलिए हम आधार यहां पर माइनस दो लेकर देखते हैं। जैसे आप यहां देखिएगा, चार की घात हमने ली एक बटा दो, इसका मान निकालते हैं। चार को हम लिख सकते हैं दो का वर्ग, उसकी घात एक बटा दो, दो से दो कैंसिल, क्योंकि एक घात अंदर एक घात बाहर है, घातों का गुणा होगा तो ऊपर वाले दो से नीचे वाला दो कैंसिल हो जाएगा, दो की घात एक बोले तो दो। चार की घात एक बटे दो को हम पढ़ते हैं रूट चार। घात आदि होने का मतलब होता है वर्गमूल यानी उसका रूट, और वो हमें कितना प्राप्त हुआ, दो। तो इसका मतलब है घात एक बटा दो ली जा सकती है, और लॉग बनाते समय घात कहां चली जाती है, बराबर में। तो यहां पर हमने बराबर में अगर एक बटा दो लिखा मतलब यह आधार रहेगा। आधार की घात कितनी लेनी है, एक बटा दो, मतलब उसका क्या निकालना है, रूट। तो हम देखते हैं यहां पर क्या वैल्यू प्राप्त होती है। तो अगर इसी को हम घातीय रूप में बदलें तो आधार तो रहेगा माइनस दो, उसकी घात बनेगी एक बटा दो, बराबर में ये मान चला जाएगा x। तो x बराबर घात एक बटे दो का मतलब हो गया रूट, किसका रूट, माइनस दो का। रूट के अंदर यदि माइनस की संख्या आ जाए तो वो कैसी हो गई, आइटा यानी काल्पनिक। इसका मतलब है कि यहां पर काल्पनिक संख्याओं के लिए तो लॉग परिभाषित है ही नहीं, अर्थात आधार कैसा नहीं लेना चाहिए, माइनस का, क्योंकि ये गड़बड़ तब होती है जब हमारे पास आधार किसका आ जाता है, माइनस का। अर्थात ऋणात्मक वास्तविक संख्याएं लॉग का आधार नहीं बन सकती। फिर इसकी बात करें हम आगे, क्या आधार शून्य हो सकता है, उसको जांच लें। जैसे लॉग है, यहां पर हमने लिखा शून्य, यहां पर मैंने लिख दिया दो, तो इसको तो सिंपल पढ़ ही लें कि जीरो की घात कितनी लें कि दो प्राप्त हो जाए। तरीका हमने पहले भी बताया था, जो आधार है उसको स्वयं से तब तक गुणा करते चलो जब तक ये राशि प्राप्त नहीं हो जाती। जैसे zero into zero into zero into zero into zero करते चले जाओ, कब आएगा दो, आएगा ही नहीं। इसका मतलब है आधार जीरो अगर हम लेंगे तो भी हमारा लॉग का मान परिभाषित नहीं हो रहा। तो लॉग कब कब नहीं परिभाषित होता, जब आधार कैसा हो, ऋणात्मक वास्तविक संख्या, तो लॉग परिभाषित नहीं होगा। अगर आधार कैसा हो जाए, शून्य, तो भी लॉग परिभाषित नहीं होगा। तो लॉग को परिभाषित होने के लिए आधार कैसा होना चाहिए, धनात्मक वास्तविक संख्याएं। तो यहां भी कैसी संख्या आती थी, धनात्मक वास्तविक संख्याएं, तो यहां भी कैसी संख्या आती है, धनात्मक वास्तविक संख्याएं। परंतु एक मुख्य बिंदु जो इसका एक क्वेश्चन बन सकता है Navy Airforce में, कि log a base b तभी परिभाषित होगा जब इसका आधार a कैसा हो। यह तो हमें मालूम है कि यहां पर भी धनात्मक वास्तविक संख्या, यहां पर भी धनात्मक वास्तविक संख्या, कि log धनात्मक वास्तविक संख्याओं के लिए ही परिभाषित है। परंतु अगर आधार एक हो जाए, एक भी तो धनात्मक वास्तविक संख्या है, इसी जगह रखकर देखें एक, log वन बेस टू की वैल्यू निकालें, अर्थात एक की घात कितनी लें कि दो प्राप्त हो जाए। वो तो आप जानते हैं एक एकम एक एकम एक एकम एक एकम एक, सदैव एक ही आएगा, दो तो प्राप्ति नहीं हो सकता। इसका मतलब है लॉग का आधार एक भी नहीं होना चाहिए। तो यहां पर बन जाएगा log a base b तभी परिभाषित होगा यदि आपका a मतलब आधार, आधार a कैसा हो, धनात्मक वास्तविक संख्या ही हो, धनात्मक वास्तविक संख्या ही होनी चाहिए सिवाय एक के। यानी कौन सी धनात्मक वास्तविक संख्या नहीं आ सकती यहां पर, एक। हम यहां पर एक पुट नहीं कर सकते, जबकि यहां पर एक भी आ सकता था। जैसे किसी की भी घात जीरो लेकर देखो, दो की घात जीरो का मान एक, तीन की घात जीरो का मान एक, किसी की भी घात अगर जीरो ले लें उसकी वैल्यू क्या बनेगी, एक। लॉग में इसको अगर हम लिखें तो लॉग का आधार दो, इधर आ जाएगा एक, बराबर चला जाएगा जीरो, मतलब लॉग एक की वैल्यू जीरो और जीरो वास्तविक संख्या है, निकल रहा है मान। इसको लिखें अगर हम, लॉग का आधार तीन, एक आ जाएगा इधर, बराबर में चली जाएगी घात जीरो, फिर लॉग एक का मान जीरो, यहां पर लिखेंगे लॉग चार, इधर आ जाएगा एक, बराबर चला गया जीरो। तो लॉग एक का मान सदैव क्या होता है, शून्य। ये भी एक सूत्र बन गया अपने आप में कि लॉग वन की वैल्यू हमेशा क्या होगी, जीरो, लॉग वन की वैल्यू क्या होगी, जीरो, लॉग वन की वैल्यू क्या होगी, जीरो। चाहे आधार दो हो, चाहे तीन हो, चाहे चार हो, चाहे हजार हो, चाहे दस हो, मतलब लॉग का आधार चाहे कुछ भी हो, लॉग वन की वैल्यू सदैव क्या होती है, जीरो। तो इससे हमारा एक सूत्र और बन जाता है, वो भी हम इसी ध्यान रखने योग्य मुख्य बात में डाल देते हैं कि तीसरा पॉइंट, लॉग वन की वैल्यू सदैव होगी जीरो। आधार ए, ए का मतलब कोई भी संख्या, परंतु हम जानते हैं यहां पर क्या नहीं होना चाहिए, एक नहीं होना चाहिए, जहां आधार ए बराबर नहीं होना चाहिए एक के। पर इसी नियम में अगर हम देखें, यहां पर अगर हम एक रख देते हैं तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, लॉग वन वन बराबर जीरो। क्या यह सत्य है या असत्य है? तो इसको हम पढ़ेंगे एक की घात जीरो लें तो कितना आएगा, एक। इसका मतलब ये चीज तो सत्य है। परंतु इसको अगर ऐसे पढ़ें, अगर मैं यहां पर दो लिख दूं तो एक का वर्ग एक एकम एक, तो भी एक आता है। मतलब एक को तो कितनी ही बार गुणा कर लो, हमेशा क्या आएगा, एक। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, एक की घात कितनी लें कि एक प्राप्त हो, चाहे जीरो घात लो, चाहे एक लो, चाहे दो लो, चाहे तीन लो, चाहे चार लो, एक की घात इनमें से कुछ भी लो, सदैव क्या प्राप्त होगा, एक। तो इसका मतलब है इसका मान फिक्स नहीं है, यह भी अनिर्धारित उत्तर देता है। कितने भी मान हमें यहां प्राप्त हो सकती हैं, कोई भी संख्या यहां पर रखी जा सकती है। तो फिर भी मतलब लॉग एक बेस एक बराबर जीरो गलत नहीं है, सत्य है, परंतु सिर्फ जीरो ही प्राप्त नहीं होता, इसमें बहुत सारे मान, अपन कुछ भी मान यहां पर रख सकते हैं। इसलिए कहा जाएगा कि आधार ए क्या नहीं होना चाहिए, एक, क्योंकि ये हमारा मेन पॉइंट रहेगा कि लॉग का आधार सदैव धनात्मक वास्तविक संख्या होती है सिवाय एक के। तो जो भी आधार ए है तो वो a is not equal to one लिखना पड़ेगा वहां, बी है तो b is not equal to one, जो भी आधार लिखा गया वो नॉट इक्वल टू वन होना चाहिए। अगली बात करें अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं इसके लिए भी, जैसे दो की घात एक बराबर दो, तीन की घात एक बराबर तीन, चार की घात एक बराबर चार। इसी को लॉग रूप में लिखें तो आधार क्या रहेगा, दो, ये वाली वैल्यू दो आ जाएगी इधर, बराबर में चली गई घात वन। इसको लिखेंगे तो लॉग थ्री बेस थ्री बराबर वन, इसको लिखेंगे लॉग फोर बेस फोर बराबर वन। अर्थात अगर लॉग का आधार और ये वाली वैल्यू हो जाए समान, ये दोनों हो जाए समान, ये दोनों हो जाए समान, तो उत्तर हमेशा कितना प्राप्त होता है, एक। तो इसी पर एक सूत्र बन जाता है कि लॉग ए बेस ए, अगर ये दोनों समान है तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, एक, जहां आधार ए बराबर नहीं होना चाहिए किसके, एक के। तो यहां तक आपको सभी को समझ आ गया होगा। तो ध्यान रखने योग्य में हमने क्या मुख्य बातें देखी कि लॉग ए बेस बी तभी परिभाषित होगा जब आपका यहां पर मान सदैव क्या होना चाहिए, जीरो से बड़ा, अर्थात धनात्मक वास्तविक संख्या। आधार ए भी कैसा होना चाहिए, सदैव धनात्मक वास्तविक संख्या, परंतु यहां पर एक नहीं आ सकता। आधार क्या नहीं हो सकता कभी भी, एक, परंतु यहां पर एक आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं। फिर हमने बात पढ़ी कि लॉग एक का मान सदैव क्या होगा, जीरो, चाहे आधार कुछ भी हो, परंतु कोई भी सूत्र यदि लॉग का लिखना है, कोई की कोई भी तथ्य लिखना है, तो आधार जो भी दिखाया गया है वो एक के बराबर नहीं होना चाहिए, इतना जरूर मेंशन करना है। तो यहां पर हमने लिखा है लॉग ए बेस ए, इसकी वैल्यू हमेशा क्या होगी, वन। अगर ये दोनों ही समान हो जाते हैं तो उसकी वैल्यू हो जाती है वन। अब चल तो डियर स्टूडेंट्स, अब आगे चलते हैं लॉग के सूत्रों पर। लॉग के सूत्र, यहां से आपके लॉग के सूत्र प्रारंभ होते हैं जो हमें क्वेश्चन में पुट करने हैं। इससे पहले हमने क्या देखा था लॉग में, सबसे पहले हमने पढ़ा कि लघुगणक गणित की वह संक्रिया जो बड़ी से बड़ी जटिल गणनाओं को आसान बना दे। इसकी उत्पत्ति हुई थी घातांकीय रूप से, घातांकीय रूप से ही लॉग रूप का उद्गम हुआ है। उसके बाद में हमने देखा कि लॉग दो प्रकार के होते हैं, पहला साधारण लघुगणक जिसका आधार दस हो, और दूसरा हमारा प्राकृत लघुगणक या नेपेरियन लघुगणक जिसे नेचुरल लॉग भी कहते हैं, जिस लॉग का बेस ई होता है। लॉग ई बेस को एल और एन से भी लिखते हैं। एल मतलब लॉग, एन मतलब इसको नेचुरल भी पढ़ते हैं और इसको नेपेरियन भी पढ़ते हैं।
नेपेरियन लॉग, क्योंकि ई की खोज करने वाले थे सर जॉन नेपियर। तो नेपेरियन लॉग या नेचुरल लॉग, अगर यहाँ x है तो यहाँ x, अगर यहाँ दो लिखा है तो हम यहाँ पर दो ऐसे लिख दिया जाता है। तो लॉग थे दो प्रकार के, साधारण लघुगणक और प्राकृत लघुगणक। ई का मान जो है वो सर जॉन नेपियर ने लगभग बराबर दो दशमलव सात दो प्राप्त किया था चरघातांकी श्रेणी द्वारा, और यह एक अपरिमेय संख्या है। अपरिमेय संख्याओं में रूट की वो सभी संख्याएं जिनका मान पॉइंटों में शुरू हो जाता है, पूरा नहीं निकलता, पूर्ण वर्ग संख्याएं नहीं हो अंदर। जैसे रूट एक तो पूरा मान देगी एक, ये तो पूर्ण वर्ग संख्या हो गई, जबकि रूट दो एक पॉइंट चार एक चार मतलब पॉइंटों में शुरू हो गई। तो जिसकी भी वैल्यू रूट में पॉइंटों में निकलने लगी वो सारी की सारी अपरिमेय संख्याएं हो जाती हैं। जैसे रूट दो, रूट तीन, रूट चार, दो बन जाएगी, वो पूरी निकलेगी तो वो तो परिमेय में आ जाएगी। रूट पांच, रूट छह, रूट सात, रूट आठ, रूट नौ, रूट नौ बन जाएगा तीन, तो वो भी पूर्ण वर्ग संख्या हो गई, वो हमारी हो गई परिमेय संख्या। तो रूट दस, रूट ग्यारह, रूट बारह, रूट तेरह, रूट चौदह, रूट पंद्रह, परंतु रूट सोलह का मान हो जाएगा चार, तो वो भी हमारी क्या हो जाएगी, परिमेय संख्या। तो अपरिमेय संख्या रूट की वे सभी संख्याएं जिनका मान पूरा प्राप्त नहीं होता, अर्थात दशमलव में शुरू हो जाता है, वो सभी की सभी संख्याएं कैसी होती हैं, अपरिमेय संख्याएं। और इसके साथ ही अपरिमेय संख्याओं में बस दो संख्याएं याद रखनी है, पाई और ई। अपरिमेय संख्या समाप्त। अपरिमेय संख्याओं में क्या रहा, रूट की वो सभी संख्याएं जिनका मान दशमलव में स्टार्ट हो जाए, पॉइंट में स्टार्ट हो जाए, पूर्ण वर्ग संख्या इसके भीतर ना आवे। जैसे कोई कहे रूट पच्चीस, तो पच्चीस का वर्गमूल तो पांच निकल जाएगा, पॉइंटों में नहीं आएगा, तो वो तो परिमेय हो गई। और बाकी कहे रूट छब्बीस, वो पॉइंटों में निकलेगा, पूरा नहीं निकलेगा, तो वो अपरिमेय हो जाएगी। और साथ ही पाई तथा ई, ये हमारी क्या हो जाती हैं, अपरिमेय संख्याएं। तो ई कैसी संख्या है, अपरिमेय संख्या ही है। इसकी खोज किसने की थी, सर जॉन नेपियर ने। <coughs> ध्यान रखने योग्य मुख्य बात में क्या है कि लॉग ए बेस बी में यहां पर सदैव कैसा मान आएगा जब लॉग परिभाषित हो, धनात्मक वास्तविक संख्या अर्थात जीरो से बड़ा। और लॉग का आधार भी क्या होना चाहिए, धनात्मक वास्तविक संख्या अर्थात जीरो से बड़ा। परंतु यहां पर आधार ए बराबर नहीं होना चाहिए एक के। किसके बराबर नहीं लेना, एक के। बी की जगह तो एक आ सकता है, परंतु इसकी जगह एक नहीं आ सकता। लॉग एक की वैल्यू चाहे आधार कुछ भी हो, वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो, परंतु आधार ए किसके बराबर नहीं लेना, एक के। लॉग ए बेस ए मतलब ए बेस ए, या कहो लॉग बी बेस बी, या कहो लॉग एक्स बेस एक्स, यदि ये दोनों समान हो जाते हैं तो उसका उत्तर हो जाएगा एक। जहां ये आधार एक्स बी ए ये बराबर नहीं होने चाहिए एक के। तो प्रिय साथियों, आज के लिए इतना ही। अगला हम देखेंगे इससे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।